पीटीव स्पोर्ट्स पर शोइंग दर्स बाट भाग नजमा भाग नजमा का है नजमा मेरी भेन कूकिंग कर रही थी क्या कर रही थी किन को भेजावाई भाई हिंदुस्तान जिसकी एक अरब तीन सो क्रोड़ बादी है नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप लोग मैं फिर बापस आगे हूँ आपके सामने एक नई यूटूब वीडियो के साथ एक खिय यानि इस्पोर्ट्स का मियार फष्ट किलास और जितनी अकवाम जिनकी तरकी की रफटार जो है वो कम है मSmiesha जो है सुस्रवी का शिकार और गरीबी ज्यादा है, मुफलिसी ज्यादा है, बेरोजगारी ज्यादा है, वहाँ खियल का मियार त्मेर 5 किलास अब नाजरीन मेरी इस बात की नफ़ी हो गई उसकी वज़ा ये है कि दुनिया में कहना नहीं चाहिए वैसे लेकिन मैं कहे रहता है बेकार ठट किलास गरीब तरीन मुमालिक ने भी आॉलिम्पिक्स में मैडल ले लिया लेकिन पाकिस्तान जो कि नौजबिल्ला कहना नहीं चाहिए हर बात पर कहते हैं हम नेमतों से माला माल है हमारे पास दुनिया का सब कुछ है नौजबिल्ला ऐसा कोई नहीं है कोई शक्त कोई जात नहीं है सिवाए मेरे रब के जिसके पास सब कुछ हो लेकिन पाकिस्तानी कहते हैं हमारे पास सब कुछ है नाउज बिला केना नहीं चाहिए लेकिन दरिया समुन्दर पहाड हैं दुनिया जहां कि सारी चीज़ों का धंडोरा पीटने के बाद स्कोर क्या आया ओलिम्पिक्स में जीरो जीरो हमारे पास फैसिलिटीज नहीं है तो बेटा बुटसवाना के पास भी फैसिलिटीज नहीं है मुल्क का नाम है बुटसवाना उनके पास भी फैसिलिटीज नहीं है हाँ कोट डी एवार में शिवल वार हो रही है लेकिन फिर भी वो मेडल जीते हैं कोसो वो जंग में तबाव हो गया, बर्बाद हो गया, उन्होंने भी मेडल लिया है एक अकेला ये पाकिस्तानी क्यों है जिसका जीरो मेडल है चलो भाई, जनरल आरिफ के पीछे पढ़ जाओ जो रिटायर जनरल हैं जो के अलिम्पिक कमेटी के सर बरा है नहीं उनको हटा दो, कोई नया बंदा लगा दो मैं सैन करके देता हूँ फिर भी तुम लोगों का स्कोर वही आएगा जीरो क्यों, मैं सवाल करता हूँ, इस मुल्क के मुन्तजमीन से क्यों उलिम्पिक्स के अंदर हमारा जीरो मेडल स्कोर आया है मुल्क की सारी तरकी आफ़ता को में जो मौशी पावर्ज है उन सब का स्कोर फर्च किलास है हमारे पड़ोसी एरान ने भी तीन मैडल ली है गोल्ड गोल्ड, टीम गोल्ड मैडल ली है आपने क्या लिया है, अपना फेवरिट स्कोर जीरो किर्किट में आपको छक्के पसंद है और उलिम्पिक्स में आपको जीरो हिंसे आपके पसंदी था हिंसे फिर कहते हैं ये एंकर आकर हमारी बेस्टी करता है ओ मेरे से मौईपे वतन होने का सेटिफिकेट चीन रहे हो और सोशल मीडिया पे नीरत चोपड़ा की तस्वीरें तुम लोग शेयर कर रहे हो नहीं, शरम भी कोई चीज होती है कोई शरम और हया भी होती है लेकिन उन लोगों में होती है ना जिन लोगों में होती है मेरे से मौईपे वतन होने का सेटिफिकेट तो तो बात-बात पर च्षिनने की कोशिश करते हो. खुद जो नीरत चोपडा, पिर्यान का चोपडा के भाई की तसवीरें लगा-लगा के डिस्कोर्ड डांस कर रहे हूं, नीरत चोपडा जीत गया, शर्बकेर तो तुम लोगों का छिनना चाहिए, मुझे पर वतन होने का फिर कहते हो एंकर आकर हमारी खिचाई करता है मैं अच्छा करता हूं दवाई नहीं खाता अब पहले आफ में कर्केट की कार करता है नहीं थर्ड किलास गेम पेश करते हो बच्चों का वो क्या होता है गिली डंडा 2020 उसमें जीत के नाच गाना शुरू कर देते हो हम 2020 जीत गए इंगलेंड पे खुश हो रहे हैं इंगलेंड फुटबाल में आर गया बेटा तुम लोग क्रिकेट के अंदर जो अपना वाइट वाश करवा के आया हो ना इससे ज़्यादा कोई नहीं होता वहां इंडिया साथ मेडल ले लिया तुमनारा स्कॉर जीरो लेकिन क्या मुई पर बते हम नहीं कर सटके मेरे से चीन रहे हैं और नीरत चोपड़ा की तस्वीरे आप लगा रहे हैं क्यों प्रियान का चोपड़ा आपकी रिष्यदार लगती है जो उसके भाई की तस्वीर लगा रहे हैं सोचल मीडिया के उपर वैसे हर चीज के उपर नों को इंडिया से तकलीफ है यहां पर तुम इंडिया वाले की तस्वीरे लगा रहे हैं बाल कटवाने होते हैं तो वो जाकर वो कौनसी एक्टरस है वो जो पीके की एक्टरस थी उसका खामद है ना वैसे बा अविराट को ली है और मुई पर वतन उन्ने का सर्टिव के ढम लोगों से छिनने है। बैनल अग्वामी मीडिया साजिश कर रही है। क्यों वई मीडिया हर चीज की जिमेदार है। यह जो अपनी बेस्टी करा रहे हो, अपनी जीरो मेडल लेकर रहे हो, यह मीडिया कर रही है, बैनल अलगवा में इस साज़िश है, बस, बस, बहुत हो गया, अब मैश्यत पर बात करने दो यार मुझे मैं इस वक्त यह देख रहा हूं कि काश नजमा कॉलिफाइंग राउंड में, अब आप लोगों की दुआओं पे भी है, बाई जान दुआ में भी असर होना चाहिए न, हर चीज फिटनेस, हर चीज उस पर तो नहीं होगा, अब पैसलाबाद की नजमा भी भागेंगी 200 मीटर अब नजमा भागेंगी, अब नजमा भागने से मुलका कोई फायदा होता है के नहीं होता, यह है भई, पी टीवी पे लाइव आ रहा है भई, वो रहा पाकिस्तान का जंडा, यह बहुत खतरना लग रही ही मुझे भई, यह लड़कियां आएं भी आएं के नहीं हैं, हमार भई बहन का मुकाबला हो किन से रायज़, ज्याती है ना यह देखो, यह क्या एटम है भई, यह चलो भागो नजमा, कमोन नजमा, तैंक यू सो मच पी टीवी स्पोर्स पर शोइंग दर्स बाट, भाग नजमा भाग, वो पीछे गोरी, सबसे पीछे हो गई क्या? नजमा कहा है? नजमा कहा है? नजमा मेरी बहन कुकिंग कर रही थी, क्या करी थी, किन को बेजावा है भाई? ओ नजमा कहा है भाई? वो आई अभी. मेरी बहन, बाजी, मतलब बाजी, लास्ट आई हो क्या? या लो, कोई बात नहीं. उसके साथ कोच भी नहीं गया होगा देखना. यह अच्छा, यह है नजमा मेरी बहन, वारी बहन भागी. यह भाई देखो ना, यह तो ब्लैंका, वो स्ट्रीट फाइटर की ब्लैंका लग रही है, इससे का मुकाबला करा रहे है हमारी बहन का? वो देख रहे हैं, वो पकड़ में नहीं है किसी की, वो इनसान. तो दोस्तों यह वीडियो यहां पर होता है, खत्मा आप यहां से यह वीडियो छोड़ कर जा सकते हैं, तो इस वीडियो के सुरुआत में आपने देखा, पाकिस्तान का इंकर, क्या ओल जलूल बातें कर रहे हैं कि नीरत चोपड़ा प्रियंका चोपड़ा का भाई मैडल पाकिस्तानी मेडिया का और दूसरी क्लिप में आपने देखा कि जो क्लिप काफी इंडिया में वाइरल हुई, जिसमें मतलब पाकिस्तान की एक एथलीट है, नजमा परवीन नाम है, उनका नजमा परवीन कॉलिफाइंग राउंड के लिए दौड़ रही थी और उसको ले ही सावन टाइप का केरेक्टर है, ये कभी बाते करता है कि पाकिस्तान का करजा मैं क्रिप्टो करंसी से बिटकोइन से हटा दूँगा, इसी तरीके कि इसकी कुछ रहती है, मतलब आदत, तो मतलब ये मजा को ला रहा है, नजमा परवीन जो पाकिस्तान की एथलीट है, अल का सोचने वाली बात है, हाला कि मैं कौन हूँ, मैं मेरा इससे क्या लीना देना, लेकिन फिर भी बात कर ली मैंने चलो, हाला कि वो वीडियो भी काफी इंटर्टेनिंग है, ये भी आप सुन सकते हो कि वकार सका का एक टैलेंट हो है, कॉमेंटरी उसने अच्छी की है, ये लेकिन फिर भी, ओके, लेकिन जो एंकर बात कर रहा है, बहुत गजब की बात कर रहा है, कि तुम प्रियंगा छोपड़ा, यार कुछ तो यार सरम कर यार भाई, तू पाकिस्तान की मीडिया में तू सब लोग तुछे देख रहे हैं, इस तरीके की बाते कर रहे हैं, जोस् स्वागत केबल केर्केटर्स को मिला है, इस से पहले साइध होकी के प्लेयर्स को मिला होगा, जब होकी का वरल्ल कप या जब भी मैडल जीत के आते होंगे, मुझे क्या आपको भी नहीं पता होगा, जाता तर लोगों को तो नहीं पता होगा, तो इस बार जो स्वागत मिला definitely proud moment काफी सारे लोग और बहुत सारी जनता सडकों पर आ गई मीडिया वाले काफी full support पर थे हाला कि ये मीडिया वाले मुझे पलट ना जाए अगर third wave आ गई तो फरकाएं कि किस की वज़े से आई third wave चलिए वो सब बात की बात है लेकिन एक खुशी की बात है कि दूसरे sport इंडिया में अगर popular हो गए तो बहुत फायदा होने वाला है क्योंकि cricket की dominance मैं नहीं चाहता कि cricket की dominance खत्म हो लेकिन cricket के अलावा भी दूसरे game है उनको एक दो percent जो cricket के viewers है वो देखने लगे न और वहाँ से अगर उसको दूसरे game पर भी ध्यान दे है और इसी तरीके से अगर परे कोई character आते रहे जैसे कि नीरत चोपड़ा और भी पीवी सिंधू वगयरा जो की मतलब independently खुद नीचे से उपर आकर एक दम से gold medal जीतते हैं हाला कि पीवी सिंधू नहीं जीते हैं नीरत चोपड़ा एक बहुत अच्छा एक्जामपल है यह साइद कई लोगों के लिए inspiration बने लेकिन एक बात clear करना चातों कि जो नीरत चोपड़ा है उनके twitter account को आप follow करते हैं तो उसमें साब लिखाएक इंडियन गवर्मेंट ने काफी support किया है तो definitely इंडियन गवर्मेंट अब raw material को तरास रही है साइद अभी करन रिजीजू का मैंने एक बयान सुना था जिसमें उन्होंने बोला था कि 2028 भारत का सबसे अच्छा Olympic होगा यानि उन्होंने sport ministry के रहते हुए वो बच्चे select कर लिये हैं जो अभी छोटे हैं लेकिन वो 2028 तक मतलब भारत का सबसे best Olympic होगा ऐसा उन्होंने बोला है तो दोस्तों ऐसा उमीद करते हैं कल मैं जो सुनील का उपसकर उनको आज तक पर रोते हुए देख रहा था वो बोल रहे थे कि मतलब रोने लगे अपनी चाचा मामा या जो भी आपके ओल्ड लोग उनसे पूछी सुनी उनको अवसकर क्या थे बहुत बड़े प्लेयर थे वो इतना भाबुक हो गए निखल चोपडा को गोल देखते हुए और वो चाहते हैं कि और अच्छा भारत परदर्शन करे